गुरुजी हमारे बीच में जब थे तब हमारा भाव उनके लिए था, और गुरुजी जब जेल में गए तब उनके लिए जो भाव था, आज गुरुजी को सजा हुई है, हमारा भाव वही का वही है, हमारे भाव में कोई परिवर्तन नहीं आया है। अब ये जो केस हुआ है इसके बारे में मुझे आपको बताना चाहिए। मैं सिर्फ शिष्य हूं इसलिए बात नहीं करता हूं, लेकिन मैं एक पुलिस अधिकारी रहा हूं। मैं जानता हूं कानून क्या है, मैं जानता हूं फरियाद क्या है, मैं जानता हूं कोर्ट्स क्या है, मैं जानता हूं जज क्या होते हैं, मैं जानता हूं सरकारी वकील कौन होता है, मैं जानता हूं बचाव के वकील। ये सब जो चीजें हैं, क्योंकि पूरी जिंदगी मैंने यही काम किया है। मैंने बड़े बड़े चमरबंदियों को जेल में डाला है, तो वो भी मेरे दीन थे, और मैं भी जेल में गया तो वो भी मेरे दीन थे। तो लोगों को जो सचमुच में गुनाह करते हैं, ऐसे लोगों को कैसे फिट करना, उनको कैसे सजा दिलानी, वो भी काम मैंने किया है। और जब मुझे गलत केस में फंसाया गया, जेल में भेजा गया, तो जब गलत केस होता है, निर्दोष आदमी को फंसाया जाता है और झूठा केस उसके ऊपर होता है और उसको जेल में भेज दिया जाता है, तो ऐसी परिस्थिति में सच्चे आदमी को जेल में से बाहर कैसे निकलना, वो भी मैं जानता हूं। तो ये सब जानकारी के बाद, ये सब अनुभवों के बाद मैं आपको बताना चाहता हूं, जिस केस में गुरुजी को सजा हुई है, आप में से कितने हैं जिसने वो FIR पढ़ी है? मैं मानता हूं बहुत कम होंगे। किसी ने FIR पढ़ी हो तो जरा हाथ ऊंचा करो। बस 2-4 लोग हैं उन्होंने FIR पढ़ी है। तो पूरे हिंदुस्तान की ये हालत है कि गुरुजी के खिलाफ जो फरियाद दाखिल हुई है, उस फरियाद में क्या लिखा है वो हम किसी को पता नहीं है। उसमें क्या आक्षेप किया है फरियादी ने या तो पीड़िता ने, वो हमको पता नहीं है। लेकिन फिर भी हमारे बापू है, हमारे बापू कभी गलती नहीं कर सकते। जो भी लिखा है ऐसा कर्म वो नहीं करते। वो हमारे में विश्वास दृढ़ दृढ़ तरह से भरा हुआ है।
लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं, अभी ये सजा हुई तो क्या कुप्रचार हुआ, मुझे फिर से आपको बताने की जरूरत नहीं है, आपके सबने आंखों ने ये देखा है। हेडलाइंस क्या आती थी कि मुझे वो शब्द प्रयोग करना भी नहीं चाहिए, लेकिन आप सब लोग गुरुजी के शिष्य हैं और उनसे जुड़े हुए हैं, अटूट बंधन से जब आप जुड़े हुए हैं तो सच्चाई का भी पता आपको और हमको होना चाहिए, ताकि हमारा जो जुड़ाव है, हमारा गुरुजी के साथ जो बंधन है वो गलत नहीं है, सही है। एक सच्चे महापुरुष के साथ हमारा संबंध है, उसका पता हमको होना चाहिए। इसलिए मैं आपको ये बात बताने को जा रहा हूं। हेडलाइंस ऐसी आती थी कि बलात्कारी बाबा को, नाम के साथ बोलते थे, मैं तो नाम भी देना नहीं चाहता हूं, बलात्कारी बाबा को सजा हुई। हर जगह पर यही। न्यूज़पेपर दूसरे दिन अपने पढ़े तो उसमें भी यही था। अंग्रेजी में रेप कहते हैं और गुजराती या तो हिंदी में उसको बलात्कार कहते हैं। बलात्कारी बाबा को सजा हुई, आजीवन कैद की सजा हुई, अंतिम श्वास तक उनको जेल में रहना पड़ेगा। ये न्यूज़पेपर में आया, ये टीवीओ में आया, ये चैनलों में आया और ये जो सोशल मीडिया है उसमें भी ये चला। लेकिन मैं आपको एक सत्य बात बताना चाहता हूं। जब सजा जाहिर हुई तो उस वक्त मैंने चैनल पर मैं आया, क्योंकि सुबह में मैंने जैसा ही देखा कि जो नहीं है FIR में वो चीज बताई गई है, तो मैं भी मैदान में आ गया, मैं भी मैदान में आ गया। वो जो FIR है उस FIR की कॉपी मैंने मेरे पास रखी और मैंने बताया कि भाई जिस केस में बापूजी को सजा हुई है और जो फरियाद है उस फरियाद में वो जो पीड़िता है या तो बालिका है, कुछ भी कह दो, जो फरियादी है उसने उसके साथ बलात्कार हुआ है, ऐसी फरियाद उसने की ही नहीं है। फरियाद में ऐसा कोई शब्द नहीं है। मेरी माताएं यहाँ बैठी है, मेरी बहनें यहाँ बैठी है, मेरी बेटियां यहाँ बैठी है, आपको सबको मैं सच्ची बात को कहता हूं कि ये बलात्कार की फरियाद थी ही नहीं। उस बालिका ने मेरे साथ बलात्कार हुआ है ऐसा फरियाद में उसने बताया नहीं, लिखा ही नहीं है।
उस बालिका का सम्मान करते हुए, कोर्ट का सम्मान करते हुए और जो फैसला आया है उस फैसले का सम्मान करते हुए मैं आपको बताता हूं कि न तो FIR में उसने कहा है कि मेरे साथ बलात्कार हुआ है, ना ही उसने पुलिस को गवाही दी, पुलिस को निवेदन दिया, उसमें भी नहीं बताया है कि मेरे साथ बलात्कार हुआ है। फिर मजिस्ट्रेट के पास उसने स्टेटमेंट दिया CrPC 164 के मुताबिक। आप में से कई लोग कानून जानते होंगे CrPC 164 क्या होता है। तो मजिस्ट्रेट के पास स्टेटमेंट दिया तो उसमें भी उसने नहीं कहा है कि मेरे साथ बलात्कार हुआ है। जब ट्रायल चली कोर्ट के अंदर और उसका जजमेंट आया तो सेशंस जज के पास जब वो आई, कटघरे में खड़े रह के उसने जब निवेदन बताया तो कि मेरे साथ क्या हुआ है, उसमें भी उसने ऐसी कोई फरियाद सेशंस कोर्ट को भी, ट्रायल कोर्ट को भी नहीं कहा कि मेरे साथ बलात्कार हुआ है। ये बलात्कार की अपने कल्पना ही नहीं कर सकते हैं। अरे ऐसा घिनौना काम तो गुरुजी का कोई सामान्य शिष्य ही नहीं कर सकता है, गुरुजी की तो कल्पना भी अपने नहीं कर सकते। तो ये फरियाद बलात्कार की थी ही नहीं, बलात्कार हुआ ही नहीं। जिस अर्थ में हम बलात्कार को समझते हैं, आप और हम जानते हैं बलात्कार किसको कहते हैं, ऐसा कोई बलात्कार का फरियाद नहीं था, ऐसा कोई बलात्कार का केस नहीं था। इतना ही नहीं, जब ऐसी कोई फरियाद होती है तो उसका मेडिकल इन्वेस्टिगेशन होता है, इमीडिएटली डॉक्टर्स के पास भेजा जाता है। लोकनायक हॉस्पिटल जो दिल्ली की है वहां उसको भेजा गया था और डॉक्टरों ने परीक्षण किया। तो परीक्षण करने के बाद डॉक्टरों ने सर्टिफिकेट दिया, वो सर्टिफिकेट भी इन्वेस्टिगेशन के दौरान पुलिस के पास आया, वो सर्टिफिकेट कोर्ट के पास भी आया। उसमें स्पष्ट लिखा है कि पीड़िता का जो कौमार्य है वो अकबंद है। आप माताएं बहनें भाई सब जानते हैं, बच्चियां जब छोटी से बड़ी होती है तो गुजराती भाषा में जिसको शियड़ बोलते हैं, हिंदी भाषा में शायद शील बोलते होंगे और अंग्रेजी में उसको हाइमन बोलते हैं। तो डॉक्टर ने कहा कि इस पीड़िता का जो हाइमन है, मतलब उसका जो कौमार्य है, उसकी जो वर्जिनिटी है वो अकबंद है और उसके साथ बलात्कार करने के बाद जो अंग की परिस्थिति होती है, ऐसी कोई अंग की परिस्थिति है नहीं।
तो फिर ये किसका केस था, क्या केस था, ये किसका केस था? केस सिर्फ इतना ही है, पीड़िता ने यह बताया कि मुझे रूम में बुलाया गया और वहां मेरे देह को छुआ। माताएं सुनो, मेरे देह को छुआ, शरीर के अलग अलग अंगों को छुआ, इतना ही फरियाद है। इस उसको छुआ, इसी केस में ये सजा हुई है। समझ लो, ये जो सजा है इसमें इसी केस में सजा हुई है कि मुझे मेरे शरीर के ऊपर गुरुजी ने हाथ लगाया। FIR में भी वो है और पूरा जजमेंट है, जजमेंट में भी यही बात है। जजमेंट में कहीं भी बलात्कार की बात नहीं है। और फिर भी ये जो भी कुछ मीडिया में चला, ये तो कम नसीबी है हिंदुस्तान की, ये तो कम नसीबी है हिंदुओं की, ये कम नसीबी है हिंदू धर्म की और सनातन धर्म की कि आज ऐसे गलत केस खड़े करके और जिसका जिक्र नहीं है FIR में, ऐसी बातें मीडिया में बताई जाती है और हिंदू धर्म को बदनाम किया जाता है, हिंदू संतों को बदनाम किया जाता है, हिंदुस्तान को बदनाम किया जाता है। और आप और हम नहीं, सिर्फ साधक ही नहीं, लेकिन पूरे देश का अकल्याण ये किया जा रहा है। सच ये है कि ये बलात्कार की फरियाद ही नहीं थी और बलात्कार के केस में गुरुजी को सजा नहीं हुई है। ये बात मैं आपको एक पुलिस अधिकारी होने के नाते, पुलिस अधिकारी का अनुभव होने के नाते मैं आपको बताना चाहता हूं। जो कुप्रचार किया गया है वो पहले भी गलत था, अब भी गलत है और भविष्य में भी गलत रहेगा। और हम सब लोगों का फर्ज होता है कि हमारी भावना, हमारा समर्पण और हमारी प्रीति गुरुजी के प्रति हमारी जो भक्ति है वो अकबंद रहे, दिन दुगुनी रात चौगुनी बढ़े और कम नहीं हो, ये देखना हमारी फर्ज में आता है। ये सब ऐसी परिस्थिति होते हुए भी 5-5 साल से इतना कुप्रचार होने के बाद भी बापू का एक भी शिष्य टूटा नहीं है। करोड़ों करोड़ों साधक आज भी उनके साथ जुड़े हुए हैं। ये कलयुग का सबसे बड़ा चमत्कार है, ऐसा मैं मानता हूं। 2 दिन पहले गुरुजी ने जो सत्संग दिया और सब साधकों के लिए उस सत्संग का बहुत इम्पोर्टेंस है। जेल में जाने के बाद और सज़ा के बाद ये पहली दफ़ा उन्होंने जो संदेशा दिया है कि सब ठीक होगा, बहुत जल्दी वो बाहर आएंगे। उन्होंने ये भी बताया कि एक सुखाकार वृत्ति होती है, दुखाकार वृत्ति होती है, दुख भी आते हैं, सुख भी आते हैं। सुखाकार वृत्ति आती है चली जाती है, दुखाकार वृत्ति आती है चली जाती है। हमें न दुखाकार वृत्ति में फंसना है न सुखाकार वृत्ति में फंसना है। हमें ये दोनों वृत्तियों का साक्षी बन के रहना है। सुख के ऊपर भी पैर रखना है, दुख के ऊपर भी पैर रखना है। और परमात्मा का जो स्वरूप है, हम सब लोगों को गुरु जी का जो मिला है प्रसाद, उस प्रसाद में टिकना है। और ये टेस्टिंग टाइम है, ये परीक्षा की घड़ी है। इस घड़ी में सबको संभाल कर अपना भक्ति और प्रेम और गुरु जी के प्रति समर्पण जो है वो अक्षुण्ण रखना है, अकबंद रखना है। यही बात मुझे बतानी है। धन्यवाद।
सर, आज भी हम देख रहे हैं, आज हजारों की संख्या में भक्त लोग आए हैं, श्रद्धा में कोई कमी नहीं है, क्या कहना चाहोगे सर?
बापूजी 5 साल से जेल में गए हुए हैं, लेकिन आज भी सजा होने के बाद भी बापूजी के करोड़ों करोड़ों जो भक्त हैं, उन भक्तों की श्रद्धा है वो अकबंद है। ये कलयुग का बहुत बड़ा चमत्कार।
सर, एक लास्ट प्रश्न, क्या आप भक्तों को क्या कहना चाहोगे, बापू बाहर आएंगे क्या?
बापूजी ने जो बताया है उसी बात का विस्तार मैंने किया है। गुरुजी गए हैं जेल में से, बहुत जल्दी आएंगे ऐसा उन्होंने बताया है, तो आएंगे। श्रद्धा रखे गुरुजी में।
आपने देखा, ये थे डीजी वंजारा जी, उन्होंने कहा फिर से आसाराम जी बापू भक्तों के बीच आएंगे और फिर से वही सत्संग की ज्ञान गंगा बहाएंगे। कैमरामैन अंजनी के साथ नीलेश ठक्कर, Sant Shri Asharamji Bapu Ashram, जहांगीरपुरा, सूरत से रफ्तार न्यूज।